पहले आप इस चैनल को देखो, सिर्फ एक वीडियो अपलोड करके 40,000 के ऊपर सब्सक्राइबर गेन कर लिया। और इस चैनल को देखो, सिर्फ 13 डेज के अंदर 60K के ऊपर व्यूज गेन कर लिया। सिर्फ यही दो चैनल नहीं, और भी बहुत सारा चैनल है। ये देखो, इसे भी देखो और ये भी देखो। तो अब आपके ऊपर बहुत सारा सवाल होगा, इन सवालों से आप नहीं निकल पाओगे तो आप इनका लक कह दोगे, लेकिन सच्चाई ये है कि इनकी लक नहीं बल्कि ये ट्रिक है। यही ट्रिक आज मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। वेट, पहले आप ये जान लो कि ये ट्रिक बताने वाला मैं कौन हूँ। मेरे नाम खैर जो भी हो, मैं आपका 3 चैनल सक्सेसफुली रन कर रहा हूँ। तो ये मेरा 4th channel है। सो don't जज मी कि इसकी चैनल खुद जीरो है तो मुझे क्या बताएगा। मैंने आपको 3 स्टेप से बताऊंगा कि इन चैनल की ग्रो होने के पीछे क्या राज है। इन स्टेप्स को अगर आप अच्छे से फॉलो नहीं करोगे तो आपकी चैनल कभी भी ग्रो नहीं होगा। देखो, इन सारी चैनल YouTube algorithm को अच्छे से समझ लिया, तभी तो इनकी चैनल पर लाखों में व्यूज। मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ इस वीडियो के बाद आपके वीडियो पर भी ऐसा व्यूज होगा। आप अगर YouTube पर सर्च करोगे how to grow on YouTube, बहुत सारा वीडियो आ जाएगा, लेकिन इनसे 99% लोग आपको बताएगा वीडियो टाइटल अच्छे से लिखो, टैग अच्छे से लगाओ, डिस्क्रिप्शन अच्छे से लिखो, डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड लगाओ। इन सारी YouTube channel का वीडियो देखकर 2 या 3 साल में चैनल तो ग्रो कर लोगे, लेकिन वीडियो वायरल कभी नहीं कर पाओगे। अगर आप अच्छे से YouTube algorithm को रट लिया तो तुम्हारा वीडियो की व्यूज कभी भी लाखों के नीचे नहीं आएगा। इसी से शुरू होता है हमारा स्टेप नंबर 1। YouTube algorithm को समझने की पहले आपको समझना होगा YouTube काम कैसे करता है। YouTube एक ऐसी प्लेटफॉर्म है जो डेटा की बेसिस पर चलता है। आपके वीडियो का कैटेगरी क्या है, वीडियो का लैंग्वेज क्या है, आप कहाँ से वीडियो अपलोड करते हो, इसी डेटा को कलेक्ट करके आपका वीडियो सही ऑडियंस तक भेज देते हैं। आपको तो पता ही होगा YouTube algorithm साल में 300 से ज्यादा बार अपग्रेड होता है। सिर्फ यही दो चीज अपग्रेड नहीं होता है। मैं आपको यही दो चीज अच्छे से सिखाऊंगा। पहला है CTR। अगर इसकी फुल फॉर्म बताऊं तो ये है क्लिक थ्रू रेट। इसका मतलब है ऑडियंस आपका वीडियो का टाइटल एंड थंबनेल को देखकर कितना बार क्लिक किया। चलो इसको अच्छे से समझते हैं। मान लो आप एक वीडियो YouTube पर अपलोड किया, YouTube यही वीडियो 1000 लोगों की तक भेजा, उनमें से 100 लोगों ने आपका वीडियो पर क्लिक किया, सो आपका वीडियो का CTR होगा 10%। इसे निकालना बहुत आसान है। वीडियो का इंप्रेशन को व्यूज से डिवाइड करके 100 से मल्टीप्लाई कर दो, आपके वीडियो का CTR निकल आ जाएगा। मान लो इस वीडियो का CTR है 12% और आपका वीडियो का CTR है 10%, तो YouTube किसका वीडियो को वायरल करेगा? आप एकदम सही हो, इस वीडियो को वायरल करेगा। तो आप सोच रहे हो वीडियो वायरल करने के लिए मिनिमम कितना CTR होना चाहिए। अगर आपका न्यू चैनल है तो आपका CTR होना चाहिए 10% से ऊपर। लेकिन आप सोच रहे हो मेरे वीडियो का तो सिर्फ 3 या 4% CTR आता है। टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। यही वीडियो पर स्टेप नंबर 2 पर मैं आपको CTR increase करने की सीक्रेट ट्रिक्स बताऊंगा।
दूसरा है ऑडियंस रिटेंशन। वीडियो ग्रो होने की ज्यादा खेल इसी का ही है। ये जितना इम्पोर्टेंट है उससे भी ज्यादा इसे समझना आसान है। मान लो आपके एक वीडियो का ड्यूरेशन है 12 मिनट, 10 लोगों ने आपका वीडियो को देखना चालू किया और 4 मिनट तक वीडियो को देखा, तब आपका वीडियो का रिटेंशन होगा 10 into 4 equal to 40 minutes और तब वीडियो का ड्यूरेशन होगा 10 into 12 equal to 120 minutes. अब ऑडियंस रिटेंशन निकालने के लिए 40 को 120 से डिवाइड करके 100 से मल्टीप्लाई कर दो। इतना करने की बाद AR आ जाएगा 33.33%। मजे की बात यह है, वीडियो पब्लिश करने की कुछ समय बाद YT studio पर ऑडियंस रिटेंशन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपका मिनिमम ऑडियंस रिटेंशन होना चाहिए 40% से ऊपर। तो इसे इंक्रीज करने की ट्रिक्स आपको स्टेप नंबर 3 पर दिया जाएगा। I hope यहाँ तक आप लोग अच्छे से समझ लिया होगा YouTube algorithm किसके ऊपर काम करता है। मैं आपको बोला था CTR increase करने की ट्रिक्स दूंगा। सो यही से शुरू होता है हमारा थंबनेल मेकिंग। अगर आप अपने थंबनेल को अट्रैक्टिव करना चाहते हो तो इस पॉइंट्स की बेसिस पर थंबनेल क्रिएट करो। पहला, try to using low element. दूसरा, कलर ग्रेडिंग को समझकर तभी थंबनेल पर कलर अप्लाई करना। तीसरा, कोशिश करो वीडियो की मेन टॉपिक थंबनेल पर अटैच करना। स्टेप नंबर 3, AR यानी ऑडियंस रिटेंशन इंक्रीज करने के लिए आपके वीडियो एडिटिंग तगड़े होना चाहिए। कोशिश करो वीडियो पर स्टोरी टेलिंग अच्छे करने की। ज्यादा से ज्यादा कोशिश करो वीडियो पर कैप्शन ऐड करने की। वीडियो एडिट करने के बाद हाई क्वालिटी में रेंडर करो। अगर आप लोग थंबनेल मेकिंग, वीडियो एडिटिंग अच्छे से सीखना चाहते हो तो जरूर कमेंट पर लिख दो किसके ऊपर वीडियो चाहिए। इसी से आज की वीडियो यहीं पर खत्म होता है। तब तक के लिए लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करो। मिलते हैं अगली वीडियो पर।